नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दिल्ली में हुए हज कमेटी के चुनावों में Arvind kejriwal सरकार को लगा है बड़ा झटका और हुई है बड़ी हार। और वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी की दिल्ली हज कमेटी के चुनावों में जीत हुई है और भारतीय जनता पार्टी की समर्थित kaushar jahan बनी है अब दिल्ली हज कमेटी की अध्यक्ष। आपके लिए बता दें कि जिस तरीके से Aam Aadmi Party के हाथ से अब हज कमेटी भी जा चुकी है, अब भारतीय जनता पार्टी की समर्थित kaushar jahan अध्यक्ष बन गई हैं। अगर हम इस कमेटी की बात करें तो 7 जनवरी 2023 को ही दिल्ली के उपराज्यपाल Vk Saxena की तरफ से ही इस नई हज कमेटी का गठन किया गया था आने वाले 3 सालों के लिए, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के 2 सांसद, Aam Aadmi Party सरकार के 2 विधायक और Congress की एक पार्षद थी जो कि आज ना मौजूद रही आज के चुनाव में। तो वहीं दूसरी तरफ आज जो जीत हुई है भारतीय जनता पार्टी की, ये जो बड़ी जीत हुई है हज कमेटी के ऊपर kaushar jahan की, तो जहां एक तरफ जीत हुई है भारतीय जनता पार्टी की, तो वहीं दूसरी तरफ kaushar jahan का जो बयान है वो भी सामने आया है अपनी जीत के बाद। और उन्होंने कहा है कि माननीय एलजी द्वारा अध्यक्ष पद और समिति के गठन के लिए नियुक्त प्रक्रिया का निर्माण किया गया है, सभी नियमों को ध्यान में रखकर चुनाव कराया गया है, फैसला अब हो चुका है। तो वहीं दूसरी तरफ kaushar jahan ने देश के प्रधानमंत्री narendra modi की भी तारीफ की है और उन्होंने कहा है कि pm modi की सरकार ने मुस्लिम समुदाय के अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी है। 3 तलाक पर प्रतिबंध के बाद महिलाएं सुरक्षित महसूस कर रही हैं। हम हज पर जाने वालों की परेशानी कम करने का काम करेंगे और समय के अनुसार यानी कि चीजों को देखते हुए हर मसले का हल निकालेंगे। ये बयान दिया गया है जीत के बाद kaushar jahan की तरफ से। कमेटी के चुनावों का जिक्र कर रहे हैं तो ये Aam Aadmi Party के लिए इत ज्यादा बड़ी हार इसीलिए भी मानी जा रही है क्योंकि पिछले ही दिनों एमसीडी के चुनाव और मेयर पद को लेकर हंगामा जिस तरीके से सदन में देखा गया और जिस समय पर यानी कि 7 दिसंबर को रिजल्ट सामने आए और 7 जनवरी को जब पहली बार वोटिंग हुई सदन में, तो उस समय पर भी Congress को लेकर ये जो बयानबाजी है वो की गई थी, यानी कि हज कमेटी के अध्यक्ष को लेकर बयानबाजी की गई थी। और जब भी Aam Aadmi Party ने कहा था कि BJP ने आखिरकार इसके साथ बैकडोर से हाथ मिला लिया है और वो बात यानी कि जो लड़ाई दिख रही थी वो सिर्फ इसी मुद्दे को लेकर दिख रही थी, क्योंकि हज कमेटी से हार नहीं मानना चाहती थी, हज कमेटी में अपने किसी व्यक्ति को ही बिठाना चाहती थी Aam Aadmi Party सरकार पर। यहाँ पर जो है वो हार हो चुकी है। जिस तरीके से रिजल्ट जो है वो आज सामने आए हैं, आज ही चुनाव हुआ क्योंकि ज्यादातर लोगों की तरफ से चुनाव जो वोट है वो नहीं डाले गए थे, क्योंकि चार पांच लोग, यानी कि अगर कमेटी का जिक्र करें तो 7 जनवरी 2023 को ही दिल्ली के उपराज्यपाल Vk Saxena की तरफ से इस कमेटी का गठन किया गया, जिसमें मैं पहले ही जिक्र कर चुकी हूं कि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी के दो सांसद, Aam Aadmi Party के दो विधायक, इन दोनों ने वोट दिया, तो वहीं दूसरी तरफ Congress की जो पार्षद हैं वो अनुपस्थित रही और वहीं तीसरा वोट अगर काउंट हुआ तो वो खुद kaushar jahan का था हज कमेटी को लेकर। हज कमेटी को लेकर, मुसलमानों के वोटों को लेकर Aam Aadmi Party पहले से ही दिल्ली में काफी ज्यादा प्रयास कर रही है, क्योंकि दिल्ली दंगों के बाद जो है वो Aam Aadmi Party सरकार के वोटों में काफी ज्यादा कमी आई है और उसी वोट बैंक को साधने के लिए हमने एमसीडी चुनावों में भी देखा कि किस तरीके से मुस्लिम चेहरों को Aam Aadmi Party की तरफ से उतारा गया। पर आज अगर हज कमेटी की बात करें, क्योंकि एक तरफ kaushar jahan ने देश के प्रधानमंत्री narendra modi का जिक्र किया है, तो ये इसीलिए भी मायने रखता है क्योंकि हाल ही में केंद्र सरकार ने हज यानी कि हज यात्रा को लेकर और कमेटी को लेकर, हज कमेटी को लेकर जो बजट है वो जारी किया गया था, यानी कि 1 फरवरी 2023 को, और उस समय पर भी हज को लेकर काफी जो बजट है और किस तरीके से नियम है वो बदले गए थे देश की केंद्र सरकार की तरफ से। और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने इन तमाम चीजों को रीड करके भी सुनाया था क्या बदलाव था। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने हज यात्रा को लेकर बड़ा फैसला किया था। हज के लिए सरकार की ओर से दिया जाने वाला वीआईपी कोटा खत्म करने की बात सामने आई थी। पहले हज यात्रा को लेकर कुछ आरक्षित सीटें दी जाती थीं, जिन्हें खत्म करने की कार्रवाई शुरू की गई थी। दरअसल पहले राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री और हज समिति द्वारा आवंटित सीटों के करीब 500 लोग हज पर जा सकते थे, जिस पर राष्ट्रपति के कोटे से 100 थे, उपाध्यक्ष के कोटे से 75, पीएम के कोटे से 75, अल्पसंख्यक मंत्री कोटे से जो है 50 और हज कमेटी ऑफ india को 200 सीटें मिलती थीं। लेकिन नई हज समिति के मसौदे में अब इसे खत्म किया गया है, यानी कि वीआईपी कोटे को पूरी तरीके से केंद्र सरकार की तरफ से खत्म कर दिया गया है। जिस तरीके से पहले 500 लोगों को हज पर भेजा जाता था, वो भी निःशुल्क, और वो भी उनका नाम पहले आ जाता आ जाया करता था, वो भी वीआईपी कोटे में। पर आज धीरे धीरे करके जिस तरीके से केंद्र सरकार जो है वो वीआईपी कल्चर पर धीरे धीरे करके उन चीजों को समाप्त किया जा रहा है, चाहे फिर वो संसद में फ्री खाना हो, कम दरों पर खाना हो, या फिर आज ये हज की बातें हों, हज कमेटी को लेकर जिक्र हो कि जिस तरीके से पहले सरकारी कोटा दिया जाता था और लोगों को हज पर भेजा जा, जाता था, इन तमाम चीजों पर भी जो है वो रोक लगा दी गई है। आज Aam Aadmi Party सरकार के लिए बड़ा झटका हज कमेटी के चुनावों में लगा है, क्योंकि इससे पहले भी Aam Aadmi Party के विधायक सौरभ भारद्वाज इसी हज कमेटी को लेकर एमसीडी चुनावों पर कई बार बयानबाजी भी करते हुए नजर आए और उन्होंने ये तक कहा कि मेयर चुनावों में BJP के लिए अच्छा होगा अगर Congress को सदन से बाहर रहेगी और Congress इसके लिए सहमत भी हो गई है। आ, Aam Aadmi Party के विधायक ने आरोप लगाया था मेयर चुनाव से दूर रहने के लिए BJP ने एमसीडी में Congress नेता नाजिश दानिश को हज कमेटी का सदस्य बनाया है। पर आज अगर हम हज कमेटी और सदस्यों की बात कर रहे हैं तो इन तमाम सदस्यों को किसी पार्टी ने नहीं बल्कि दिल्ली के उपराज्यपाल Vk Saxena की तरफ से चुना गया है और ये कमेटी जो है वो अगले तीन साल तक दिल्ली में रहने वाली है। खैर, ये बात तो हुई कि एक तरफ दिल्ली की हज कमेटी, दूसरी तरफ Aam Aadmi Party को बड़ा झटका और BJP की बड़ी जीत और क्या-क्या बयानबाजियां और क्या बयान दिया है kaushar jahan ने, वो भी हमने आपको बता दिया। पर इसके अलावा भी अगर हम भारतीय जनता पार्टी के तमाम और नेताओं की बात करें तो तमाम उन नेताओं की तरफ से लगातार जो है वो बधाइयां kaushar jahan को दी गई हैं, जिसमें दिल्ली प्रदेश के भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा का भी नाम शामिल है और उन्होंने ट्वीट करके इन तमाम चीजों की जानकारी दी है और वहीं दूसरी तरफ kaushar jahan को भी बधाई दी है। यानी कि एक तरफ हज कमेटी में भारतीय जनता पार्टी की जीत है तो वहीं दूसरी तरफ हज कमेटी भी Aam Aadmi Party सरकार से हाथ से निकल चुकी है। देखना अहम रहेगा कि दिल्ली में मेयर चुनाव कब होते हैं और मेयर चुनाव को लेकर क्या फैसला सामने आएगा, क्योंकि पिछली बार तीन बार से ज्यादा प्रयास हो चुके हैं और तीन बार में ही दिल्ली को दिल्ली का मेयर नहीं मिल पाया है। जिस तरीके से सदन में हंगामा देखा जा रहा है, पार्टी वोट नहीं कर पा रही है। और वहीं अगर हम जिक्र करें स्टैंडिंग कमेटी को लेकर तो स्टैंडिंग कमेटी के विरोध में Aam Aadmi Party सरकार जो है वो शुरू से दिखाई दे रही है, जब से दस पार्षदों को मनोनीत किया गया था दिल्ली के उपराज्यपाल Vk Saxena की तरफ से। इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।